अयोध्या में श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा होना है। ऐसे में गरुड़, जिसकी एक बहुत ही मुख्य भूमिका रखी है, इस बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। यहाँ आप राम राज्य की कल्पना और परिकल्पना भी कर सकते हैं। Ramayan में एक प्रसंग है, राम जी के वनवास के दौरान सीता जी का रावण के द्वारा हरण हुआ। रावण का पुष्पक विमान पर छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य से गुजर रहा था तो माता सीता के बचाव की आवाज़ गरुड़ राज जटायु के कानों में पड़ी। गरुड़ राज जटायु ने रावण को ललकारते हुए रास्ता रोका तो वहीं सीता जी को बचाने के लिए जटायु और रावण के बीच संघर्ष भी हुआ, लेकिन रावण ने लगातार तलवार से वार करते हुए जटायु के पंख काट दिए थे। रावण सीता को लेकर लंका की तरफ रवाना हो गए। रावण ने ही सीता का हरण किया था, उसका प्रमाण घायल जटायु ने ही राम जी को दिया। वहीं सतयुग के बाद जब भगवान विष्णु ने त्रेता युग में राम के रूप में अवतार लिया तो विष्णु के वाहन गरुड़ ने भगवान राम को और लक्ष्मण को नाग अस्त्र के दुष्प्रभाव से लंका में युद्ध के दौरान बचाया था। प्रसंग है कि रावण से युद्ध के दौरान रावण पुत्र द्वारा नागास्त्र चलाया गया था। रावण के पुत्र ने भगवान राम और उनके भाई लक्ष्मण को नाग से घातक फंदा बनाया। वहीं नागास्त्र के प्रभाव से भगवान राम और लक्ष्मण दोनों मूर्छित हो गए। नागास्त्र के प्रभाव को दूर करने के लिए गरुड़ के राजा और भगवान विष्णु की सवारी युद्ध के मैदान में आए और यहाँ राम और लक्ष्मण जब बेहोश पड़े थे, चूँकि गरुड़ सभी नागों का कट्टर शत्रु होता है, तो वहीं ऐसे में नागपास नागास्त्र का प्रभाव ढीला पड़ने लगा। धीरे धीरे भगवान राम और लक्ष्मण घातक नागास्त्र के प्रभाव से बच गए। ये कहानी आपने सुनी होगी, लेकिन अब इसकी चर्चा तेज है क्योंकि अयोध्या में रामलला विराजमान हो रहे हैं। अयोध्या के मुख्य द्वार पर गरुड़ राज की बड़ी सी प्रतिमा स्थापित की गई है, लेकिन आज आपको द्वापर और त्रेता युग के बाद कलयुग में गरुड़ महाराज के वंशज का दर्शन बिहार के भागलपुर से करा रही हैं। भागलपुर के सुंदरवन में एशिया का सबसे बड़ा और इकलौता सरकारी गरुड़ रेस्क्यू सेंटर चल रहा है। देखरेख करने वाले मीर शिकार मोहम्मद अख्तर अब रक्षक बने हुए हैं। बता दें, सलीम अली और असद रहमानी ने भक्षक से रक्षक बना दिया। अख्तर बताते हैं कि जब भागलपुर के गंगा और कोसी नदी इलाके में गरुड़ पक्षी का प्रजनन शुरू हुआ, वंश वृद्धि हुई तो इलाके की तरक्की में चार चांद लग गए। सड़कों का जाल बिछ गया, नदियों के पुल और फोर लेन बन गए। किसानों को उनके उपज की अच्छी कीमत मिलने लगी।